SUBSCRIBE करें it's time to knowing car channel को, बेल का आइकन ज़रूर दबाएँ मेरी न्यू अपडेट वीडियो सबसे पहले देखने के लिए।
Hello friends, my self Mohammad Saif, welcome back to my channel it's time to knowing car. तो फ्रेंड्स, आज मैं रिव्यू करने वाला हूँ Maruti Suzuki की स्विफ्ट पे। यहाँ ये है Maruti Suzuki swift varient है इसका VXI, चार वेरिएंट्स में आती है, L X I, V X I, Z X I और ज़ेड एक्स आई प्लस। बात करें ऑटोमेटिक की, तो ऑटोमेटिक में आपको V X I, Z X I और ज़ेड एक्स आई प्लस में ही ऑप्शन है ऑटोमेटिक का। 2021 में अपडेट वर्जन आप देख रहे हैं स्विफ्ट का। बात करें इस कार के इंजन परफॉर्मेंस की, तो 1.2 लीटर का petrol engine मिलता है। पहले नॉर्मल के सीरीज़ इंजन आता था, अब वही डिज़ायर वाला dual jet dual VVT engine आपको इसमें ऑफर किया गया है, जिसमें से power मिलती है 66 किलोवाट की, torque मिलता है 113 न्यूटन मीटर का। बात करें इस कार के average की, तो मैनुअल में आपको 23.2 किलोमीटर का average मिलता है। वही बात करें ऑटोमेटिक की, तो ऑटोमेटिक में आपको 23.7 का average मिलता है स्विफ्ट से। बात करें इस वेरिएंट की प्राइस की, तो 6.36 lakh ex showroom है इस कार का। ऑन रोड प्राइस जानने के लिए आप अपने नियरेस्ट डीलरशिप पे कांटेक्ट कर सकते हैं, वहाँ पे आपको एग्जैक्ट प्राइस पता चल जाएगा। तो फ्रेंड्स, ये है स्विफ्ट का फ्रंट लुक। फ्रंट लुक काफ़ी एग्रेसिव है, जैसा पहले था वैसे अब भी है। बहुत माइनर से चेंजेस आपको फ्रंट में देखने को मिलेंगे। यहाँ पे आप बीच में देख सकते हैं आपको सुजुकी का लोगो मिलता है और उसी के नीचे क्रोम ब्लेड डिज़ाइन देखने को मिलेगी और हनीकॉम्ब लाइक स्ट्रक्चर मिलता है आपको फ्रंट बम्पर में। नीचे की तरफ वही लाइनिंग ग्रिल्स देखने को मिलेगी जैसे कि पहले स्विफ्ट में था। तो यही माइनर चेंजेस किए गए हैं फ्रंट से। नॉर्मल रिफ्लेक्टर हेडलैम्प्स मिलते हैं विद इंडिकेटर, वाइपर्स, 4.8 मीटर का turning radius मिलता है स्विफ्ट में। बात करें इस कार के डायमेंशन की तो आपको 3.8 मीटर इस कार की लेंथ मिलती है, width मिलती है 1.7 मीटर की और height मिलती है इस कार की 1.5 मीटर की। बॉडी कलर साइड मिरर मिलते हैं आपको यहाँ पे। साइड मिरर पे टर्न इंडिकेटर का ऑप्शन है, इलेक्ट्रॉनिकली आप इसको एडजस्ट कर सकते हैं, फोल्डेबल का ऑप्शन नहीं मिलता आपको इस वेरिएंट में। व्हील साइज़ की बात करें तो 14 inch के नॉर्मल स्टील व्हील मिलते हैं। फ्रंट में डिस्क और रियर में ड्रम ब्रेक का ऑप्शन है। व्हील कैप के साथ आते हैं ये व्हील। 163 mm का ground clearance मिलता है आपको यहाँ पे। व्हील बेस मिलता है 2450 mm का। फ्लोटिंग रूफ मिलती है आपको स्विफ्ट में। Black pillar, body colour door handles देखने को मिलेंगे यहाँ पे। और ऐसा दिखता है इस कार का side look. Floating roof design है, rear door opener, smart antenna, plain roof मिलती है आपको। एलईडी टेल लाइट्स देखने को मिलेगी जैसे पहले आती थी, इसमें कोई चेंजेस नहीं देखने को मिलेंगे टेल लाइट में। High mount stop lamp, Suzuki का लोगो मिलता है आपको। यहाँ मिलती है स्विफ्ट की बैजिंग। बम्पर्स पे सेंसर्स का ऑप्शन है। और ऐसा दिखता है रियर का लुक इस कार का। तो चलिए बूट ओपन करके देखते हैं कि कितनी boot space आपको इस कार में देखने को मिलती है। 268 लीटर की boot space मिलती है आपको स्विफ्ट में, जो कि काफ़ी अच्छी boot space है। और ये है आपका व्हील कैप। टूल्स रखने के लिए साइड में स्पेस दिया हुआ है यहाँ पे। नीचे की तरफ देखें तो आपको मिलता है स्पेयर व्हील और यहाँ मिलता है आपको shopping hook. Rear parcel tray का भी ऑप्शन मिलता है आपको स्विफ्ट VXI variant में।
बात करें इस कार के fuel tank की तो 37 लीटर का fuel tank मिलता है आपको स्विफ्ट में। सेफ्टी फीचर की बात करें इस कार में तो आपको डुअल फ्रंट एयरबैग मिलता है, A B S, E B D, reverse parking sensor, security alarm system, front seat belt tensioner and force limiter, ISOFIX child seat, speed sensitive auto door lock, day and night adjustable I R V M, high speed alert system, ये सारे सेफ्टी फीचर्स मिलते हैं आपको स्विफ्ट VXI variant में। टोटल सिक्स कलर में अवेलेबल है स्विफ्ट VXI। ये जो आप कलर देख रहे हैं ये पर्ल आर्कटिक वाइट है, magma grey, midnight blue, prime lucent orange, silky silver, ये सब कलर्स में भी अवेलेबल है स्विफ्ट VXI। अब स्विफ्ट में डुअल टोन कलर का भी ऑप्शन आने लगा है, लेकिन वो टॉप एंड वेरिएंट में ही आपको मिलेगा। बात करें स्विफ्ट LXI की, जो कि बेस वेरिएंट आता है, अगर उसका रिव्यू आपको देखना है तो मेरे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको वो देखने को मिल जाएगा, उसकी लिंक मैंने वहाँ पे डाल दी है। और अगर आप कंपैरिजन वीडियो चाहते हैं स्विफ्ट VXI और स्विफ्ट LXI के बीच में तो मुझे कमेंट करें, मैं उस पर भी एक वीडियो बना दूंगा। तो ये थे इसका इसका exterior. तो चलिए देखते हैं इस कार के इंटीरियर में क्या-क्या फीचर्स आपको देखने को मिलते हैं। तो मैंने यहाँ पे ड्राइवर साइड डोर ओपन किया हुआ है। यहाँ पे आप देख सकते हैं टोटल ब्लैक कलर का ऑप्शन मिलता है आपको। डोर पे क्रोम डोर ओपनर देखने को मिलेगा। और यहाँ पे मिलते हैं पावर विंडो के कंट्रोल्स, साइड मिरर के कंट्रोल्स, डोर लॉक अनलॉक करने का बटन। यहाँ पे मिलती है थोड़ी स्पेस और यहाँ पे फैब्रिक देखने को मिलेगा डोर माउंटेड आर्मरेस्ट पे। और यहाँ पे भी आपको फैब्रिक देखने को मिलेगा, वो भी ब्लैक कलर में ही है। नीचे की तरफ आपको मिलता है speaker, one litre water holder और पेपर वर्क स्पेस मिलती है आपको। और ऐसी मिलती है इस कार की entry. Wind plate, tyre pressure information, adjustable headrest मिलते हैं आपको फ्रंट में। फैब्रिक सीट अपहोल्स्ट्री मिलती है। सीट की हाइट भी आप एडजस्ट कर सकते हैं VXI variant में, रिक्लाइन के साथ साथ। फ्यूल लोड ओपन करने का लीवर, पैडल्स, बोनेट खोलने का लीवर, और यहाँ पे मिलता है आइडियल स्टार्ट स्टॉप और हेडलाइट लेवलर का स्विच, एसी वेंट्स। तो चलिए अंदर बैठ के देखते हैं इस कार में। रिमोट की का ऑप्शन मिलता है आपको।
तो चलिए कार को ऑन कर लेते हैं और देखते हैं इस कार का इंस्ट्रूमेंट पैनल। कुछ इस तरीके का दिखता है ऑन होने के बाद। एक तरफ देखें तो आपको मिलता है स्पीडोमीटर और दूसरी तरफ देखें तो आपको आरपीएम मीटर का ऑप्शन देखने को मिलेगा। बीच में छोटी सी आपको एक डिजिटल स्क्रीन देखने को मिलेगी जो कि शो करती है digital clock, fuel level indicator, range, average, fuel economy, trip A, trip B, ये सारे फीचर्स शो करती है। थ्री स्पोक स्टीयरिंग व्हील का ऑप्शन मिलता है आपको यहाँ पे। डी शेप में स्टीयरिंग व्हील है। और यहाँ पे देखें तो इंफोटेनमेंट के कंट्रोल्स देखने को मिलेंगे। नीचे की तरफ कॉल रिसीव, कॉल डिक्लाइन और ब्लूटूथ के कंट्रोल देखने को मिलेंगे। और यहाँ मिलता है सुजुकी का लोगो, एयरबैग की बैजिंग, हेडलाइट के कंट्रोल्स मिलते हैं, वाइपर के कंट्रोल्स। और ये है राउंड शेप में एसी वेंट्स, बीच में आपको हैजार्ड लाइट कंट्रोल देखने को मिलेगा। और ये है न्यू इंफोटेनमेंट सिस्टम। डिज़ायर और स्विफ्ट दोनों में ये म्यूज़िक सिस्टम देखने को मिलेगा। सबसे पहले अर्टिगा में आया था इलेक्ट्रॉनिक टच के साथ, पहले बटन सिस्टम था, अब इसको चेंज करके कंपनी ने इलेक्ट्रॉनिक टच बना दिया है। सपोर्ट करता है F M, A M, aux, U S B, pen drive, Bluetooth, ये सारी चीज़ें सपोर्ट करता है। ऑफ होने के बाद भी ब्लू लाइट शो करता है ये ऊपर की तरफ। यहाँ पे मैनुअल एसी मिलता है, नॉर्मल डायल टाइप। नीचे की तरफ देखें तो यहाँ पे आपको मिलता है ट्वेल्व वी का चार्जिंग पोर्ट और यहाँ पे आपको मिलता है यूएसबी ऑक्स पोर्ट। यहाँ पे थोड़ी स्पेस देखने को मिलेगी। और यहाँ पे मिलता है टू कप होल्डर। और ये है gear knob, five manual transmission और एक रिवर्स गियर के साथ। मैट क्रोम फिनिश दी हुई है चारों तरफ। और यहाँ मिलती है थोड़ी स्पेस, नॉर्मल हैंड ब्रेक मिलता है आपको सिल्वर नॉब के साथ। को ड्राइवर साइड बात करें तो यहाँ पे भी आपको chrome door opener, power window control और नीचे की तरफ स्पीकर और वन लीटर बोतल होल्डर की स्पेस देखने को मिलेगी। और यहाँ मिलता है ग्रैब स्लो मूव के साथ। को ड्राइवर साइड सनशेड में आपको वैनिटी मिरर का ऑप्शन देखने को मिलेगा। केबिन लाइट, टिकट होल्डर का ऑप्शन मिलेगा ड्राइवर साइड सनशेड में। एडजस्टेबल आईआरवीएम मिलता है आपको। एसी वेंट्स, ग्लो बॉक्स स्पेस। यहाँ पे आपको प्रीमियम सिल्वर कलर की मैट फिनिश देखने को मिलेगी। पहले पियानो फिनिश में आता था, अब ये मैट फिनिशिंग कर दिया है इसकी। तो चलिए रियर सीट पे बैठ के देखते हैं इस कार के। मैंने रियर डोर ओपन किया हुआ है, यहाँ पे भी टोटल ब्लैक कलर का ऑप्शन मिलता है। क्रोम डोर ओपनर देखने को मिलेगा और यहाँ पे door mounted armrest, power window के कंट्रोल, नीचे बोतल होल्डर और स्पीकर का ऑप्शन मिलता है। और ऐसी मिलती है इस कार की एंट्री। तो चलिए अंदर बैठ के देखते हैं इस कार में। लेग रूम काफ़ी अच्छा मिलता है इस कार में, हेडरूम भी इनफ है। और यहाँ मिलता है आपको वन लीटर बोतल होल्डर। यहाँ पे भी आपको chrome door opener, power window के कंट्रोल, नीचे वाटर होल्डर और स्पीकर की स्पेस दी हुई है। ग्रैब स्लो मूव के साथ रियर पार्सल ट्रे का ऑप्शन मिलता है VXI variant में। फिक्स हेडरेस्ट मिलते हैं आपको रियर सीट्स पे VXI variant में। और ऐसा दिखता है फ्रंट का डैशबोर्ड रियर सीट से। तो फ्रेंड्स बात करें 2021 स्विफ्ट में चेंजेस की, तो यहाँ पे आपको जो चेंजेस देखने को मिलेगा वो है इंजन, सबसे पहला पॉइंट जो कि डिज़ायर का अब आपको इसमें मिलता है dual jet dual VVT 1.2 litre का petrol engine. फ्रंट की ग्रिल्स में माइनर सी चेंज देखने को मिलेगा। म्यूज़िक सिस्टम पहले बटन वाला आता था, अब जो आता है वो इलेक्ट्रॉनिक टच की तरह आता है, जैसे आपका डिज़ायर बलेनो अर्टिगा में आता है, उस तरीके का आपको म्यूज़िक सिस्टम इसमें भी मिलेगा। चार स्पीकर्स पहले भी आते थे, अभी भी चार स्पीकर्स ही आते हैं इसमें। डैशबोर्ड पे आपको मैट फिनिश देखने को मिलेगी प्रीमियम सिल्वर कलर की। पहले यही प्रीमियम सिल्वर कलर की ग्लॉसी फिनिश देखने को मिलती थी डैशबोर्ड पे, अब मैट फिनिश देखने को मिलती है। तो यही सारे चेंजेस हैं swift V X I twenty twenty one में। और अगर आप चाहते हैं स्विफ्ट एल एक्स आई का रिव्यू देखना तो मेरे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको उसकी भी लिंक मिल जाएगी, वहाँ पे जाके आप स्विफ्ट एल एक्स आई वेरिएंट का भी रिव्यू देख सकते हैं। तो फ्रेंड्स मुझे इंस्टाग्राम पे भी फॉलो कर लें, it's time to knowing car के नाम से, वहाँ पे भी मैं लेटेस्ट अपडेट डालता रहता हूँ। तो फ्रेंड्स वीडियो कैसा लगा कमेंट में बताएं, वीडियो को लाइक करें, वीडियो को शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।